अब हम पढ़ेंगे एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, आजकल MCQs के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। It is called clinical trials. अब Clinical Trials पढ़ने से पहले कुछ बेसिक चीज़ें सीखते हैं। आज की डेट में मार्केट में हज़ारों लाखों दवाइयाँ हैं। क्वेश्चन is, ये दवाइयाँ मार्केट में कैसे आई? लाइक सपोज मैं अपनी लेबॉर्ट्री में कोई रिसर्च करता हूँ और एक दवाई बनाता हूँ, मेरे हिसाब से बहुत बढ़िया एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग है, तो मैंने वो दवाई बनाई और उसके 10,000 गोलियाँ बना के मैं केमिस्ट के पास ले गया कि भैया इनको बेच देना। तो क्या ऐसा कर सकते हैं? ऑब्वियसली नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि ये केमिकल कंपाउंड है, it can cause any harm. अगर कोई मर गया तो कौन जिम्मेदार होगा? So obviously before any drug can come into the market and can be sold, there must be extensive testing on the drug. हमें बहुत ज़्यादा टेस्ट करने पड़ेंगे। दो चीज़ें टेस्ट करनी पड़ेंगी, पहली वो दवाई इफेक्टिव है कि नहीं, एफिकेसी चेक करनी पड़ेगी, और दूसरा वो सेफ है कि नहीं, सेफ्टी भी तो चेक करनी पड़ेगी। सो ये दोनों चीज़ें हमें चेक करनी पड़ेंगी। तो सबसे पहले क्या करते हैं, हम एनिमल्स में चेक करते हैं। एनिमल्स में तो हम एनिमल्स को दवाइयाँ दे के, रैट को, रैबिट को, उनको दे के हम टेस्ट करते हैं कि वो दवाई जो है कितनी ज़्यादा इफेक्टिव है, कितनी ज़्यादा सेफ है। ठीक है, बेसिकली एफिकेसी के लिए एनिमल मॉडल्स होते हैं। मॉडल्स का मतलब ये होता है कि पहले हम एनिमल में वो बीमारी इंड्यूस करते हैं। जैसे सपोज एंटी हाइपरटेंसिव टेस्ट करनी है तो पहले हम रैट को हाइपरटेंसिव बनाएंगे, बहुत सारे तरीके होते हैं, तो हाइपरटेंसिव बनाएंगे, फिर हम दवाई दे के देखेंगे कि बीपी कम हुआ कि नहीं हुआ, तो एफिकेसी पता लग जाएगी। और दूसरा हमें देखना है सेफ्टी। सेफ्टी के लिए हम एनिमल में वो दवाई देने के बाद सारे टेस्ट कर लेंगे, उसका ब्लड प्रोफाइल चेक कर लेंगे, हर एक चीज़ टेस्ट कर लेंगे, उसके ऑर्गन्स निकाल के माइक्रोस्कोप में देख लेंगे, हर एक चीज़ टेस्ट कर लेंगे कि वो सेफ है कि नहीं। ठीक है, तो इन स्टडीज़ को जो एनिमल में करते हैं उनको हम कहते हैं pre clinical studies. Pre clinical studies. तो हम सबको पता है कि आज की डेट में एनिमल्स में स्टडीज़ कितनी रेगुलेट होती हैं, thanks to Maneka Gandhi. तो इतनी सारी रेगुलेशंस होती हैं, तो इसमें प्री क्लिनिकल स्टडीज़ भी हम ऐसा नहीं कि किसी भी एनिमल में लेके कोई भी दे दे, तो एक प्रॉपर गाइडेंस के अंडर लाइंग होती हैं ये स्टडीज़। तो जो गाइडलाइंस हैं वो देती हैं इसकी CPCSEA, committee for the purpose of control and supervision of experiments on animals. So committee for the purpose of control and supervision of experiments on animals. So ये जो कमेटी होती है ये प्रॉपर गाइडलाइंस देती हैं कि कौन से एनिमल्स लेंगे, कितने एनिमल्स लेंगे, क्या क्या कर सकते हैं, क्या नहीं कर सकते, सारी गाइडलाइंस ये देती है। ठीक, तो अंडर CPCSEA guidelines हम प्री क्लिनिकल स्टडीज़ करते हैं। तो हमने इन गाइडलाइंस के हिसाब से रैट में, माइस में, रैबिट में स्टडीज़ की और हमें लगा कि बहुत बढ़िया दवाई है, एनिमल में बड़ा अच्छा काम किया। हमने फिर से 10,000 गोलियां बनाई, केमिस्ट के पास ले गए कि ले भैया बेच दे। क्या आप बेच सकते हैं? ऑब्वियसली नहीं। क्यों? अब तो टेस्ट भी कर ले, क्योंकि हमने टेस्ट किया है एनिमल में और देना है ह्यूमंस को, तो ज़रूरी थोड़ी है रिजल्ट सेम आएगा। तो that means हमें पहले ह्यूमंस पे भी स्टडी करनी पड़ेगी और ये जो स्टडीज़ होती हैं इनको कहते हैं हम clinical trials. So clinical trial is testing of drug in humans. Clinical trials human में टेस्टिंग होती हैं। तो Clinical Trials के लिए भी गाइडलाइंस हैं और ये गाइडलाइंस देते हैं good clinical practice guidelines, GCP guidelines है। तो क्लिनिकल ट्रायल जो भी करते हैं वो GCP guidelines के अंडर करते हैं। हम पढ़ेंगे क्लिनिकल ट्रायल के कई फेजेस होते हैं, सारे फेजेस हमें GCP के हिसाब से करने होते हैं। GCP good clinical practice guidelines. MCQ आता है कि good clinical practice guidelines are not applicable to which studies, it is to animal studies, क्योंकि एनिमल्स में CPCSEA guidelines. Clear? तो अब क्या हुआ कि हमने ह्यूमन में स्टडी करनी, बट ह्यूमन में तो ऐसा नहीं है कि ऐसी कोई ह्यूमन लिया और उसको दवाई दे के देख ली। तो उसके लिए एक लाइसेंसिंग अथॉरिटी होती है। लाइसेंसिंग अथॉरिटी होती है, सबसे पहले नाम से पता लग रहा है, इस अथॉरिटी के पास पावर है लाइसेंस देने की कि कौन सी दवाई टेस्ट करनी है, कौन सी नहीं करनी, कौन सी मार्केट में आएगी, कौन सी नहीं आएगी। तो लाइसेंसिंग अथॉरिटी जो अमेरिका में है, जो वर्ल्ड वाइड यूज़ होती है, उसका नाम है FDA, United States Food and Drug Administration. ये वर्ल्ड वाइड चलता है इसका। बट जो अगर इंडिया की बात करें, इंडिया में जो लाइसेंसिंग अथॉरिटी है that is Drug Controller General of India, DCGI, Drug Controller General of India. ये जो काम करता है ये CDSCO में काम करता है, Central Drug Standard Control Organisation. ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जो Clinical Trials को देखती है, Central Drug Standards Control Organisation. उसमें होता है Drug Controller General of India, जिसके पास पावर है लाइसेंस देने की। ठीक, तो हमने दवाई एनिमल में टेस्ट की, उसके बाद हम इन लोगों के पास आए, FDA और DCGI के पास, और हम इनने इनको बोला कि अब हमें ह्यूमन में टेस्ट करना है। बट ह्यूमन में टेस्ट करने के लिए पहले हमको इनको एक लेटर लिखना पड़ेगा। उस लेटर का नाम है Investigational new drug application. So we will write an application called as INDA, Investigational New Drug Application to FDA। अगर डिपेंडिंग अपॉन कहाँ मार्केट करना चाहते हैं, अगर सिर्फ इंडिया में करनी है तो DCGI को लिख देंगे, और अगर हमें वर्ल्ड वाइड करना चाहते हैं तो हम FDA को लिखेंगे। ठीक? तो हमने INDA file किया। अब बेसिकली INDA क्या है कि ये वो लव लेटर है जो हम FDA को या DCGI को लिख रहे हैं, और इसमें हम इनसे गुजारिश कर रहे हैं कि हमें प्लीज़ ये दवाई ह्यूमंस में टेस्ट कर लेने दो। ठीक, तो अगर ये दवाई, ये लेटर अप्रूव हो गया तो वो परमिशन दे देंगे। तो अगर परमिशन मिल गई तब हम ह्यूमंस में स्टडी कर सकते हैं। और जो Clinical Trials ह्यूमन में करते हैं वो 4 फेजेस में करते हैं, phase 1, 2, 3, 4, 4 phases of clinical trials. तो obviously first phase in human is phase 1। ठीक, तो फेज 1 ट्रायल्स में हम क्या करते हैं, यहाँ पे हम हेल्दी ह्यूमन वॉलंटियर्स लेते हैं, हेल्दी ह्यूमन वॉलंटियर्स को हम रिक्रूट करते हैं। पहला क्वेश्चन, जब हमें दवाई तो पेशेंट को देनी, तो फिर एक हेल्दी आदमी में दवाई चेक करने की सेंस क्या है, लॉजिक क्या है? क्या हेल्दी आदमी में साइड इफेक्ट नहीं होंगे? उसमें भी हो सकते हैं। तो बेसिक लॉजिक ये देते हैं कि हेल्दी आदमी में अच्छा इम्यून सिस्टम होता है, तो अगर कोई दवाई सपोज साइड इफेक्ट करती भी है तो बॉडी की इम्यूनिटी और बॉडी की नेचुरल चीज़ें जो हैं वो उसको ईजिली टॉलरेट कर लेंगी। बट अगर किसी को पहले से कोई सीरियस बीमारी है, उसमें किसी ने दवाई ने रिएक्शन कर दिया है, तो हो सकता है वो टॉलरेट ना कर पाए। तो phase 1 trials are mostly done in healthy people based on this logic. But कुछ दवाइयाँ जो होती हैं वो बहुत ज़्यादा टॉक्सिक होती हैं, जैसे एंटी कैंसर ड्रग है। हमें पता है कि anti cancer drugs mostly bone marrow suppression करती और वो हेल्दी आदमी में भी कर सकती। तो ऐसी दवाई जो बोन मैरो सप्रेशन करने का हाई चांस रखती है, एक अच्छे खासे हेल्दी आदमी को देने का तो लॉजिक नहीं, अनएथिकल हो जाए। तो ऐसी दवाइयाँ जो कि हमें पहले से पता है बहुत ज़्यादा टॉक्सिक होने के चांस हैं, उनमें हम फेज़ 1 भी पेशेंट्स में कर सकते हैं। ठीक है, तो नॉर्मली फेज़ 1 हेल्दी वॉलंटियर्स में करते हैं, बट लाइफ थ्रेटनिंग जो साइड इफ़ेक्ट्स करती हैं दवाइयाँ, उनमें हम फेज़ 1 भी पेशेंट में कर सकते हैं। ठीक, तो अब मोस्टली हेल्दी में करते हैं। तो अब हमने हेल्दी आदमी लिए, उनको दवाई दी और दे के क्या देखेंगे, मोर इम्पॉर्टेंटली हम फेज़ 1 ट्रायल्स में क्या नहीं कर सकते।
Very good, the answer is efficacy. We cannot test efficacy in phase 1 trials. The simple reason is कि phase 1 trial में हम healthy लोग ले रहे हैं। सपोज हमने एक नई दवाई ली जो कि हमारे हिसाब से एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग होनी चाहिए, टीबी ठीक करना चाहिए। अब अगर आदमी को टीबी तो है ही नहीं, तो दवाई देके पता कैसे लगेगा टीबी ठीक हुआ कि नहीं? So this is very important to remember, phase 1 is not for efficacy. ये एफिकेसी के लिए नहीं है। तो अगर एफिकेसी के लिए नहीं है तो किसके लिए? सो ऑब्वियसली सेफ्टी के लिए। सो फेज 1 में बेसिकली हम क्या करते हैं, हम एक आदमी को बुलाते हैं, एक हेल्दी आदमी को, उसको हमने एक दवाई दी और हमने देखा कि सेफ है कि नहीं है, ठीक। तो हम कैसे करेंगे इसको? बेसिकली सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि सेफ्टी से भी ज़्यादा कोई चीज़ इंपॉर्टेंट हो सकती है? सेफ्टी तो करेंगे ऑब्वियसली, सेफ्टी से ज़्यादा इंपॉर्टेंट कोई चीज़। इसी को क्वेश्चन को दूसरे फॉर्मेट में पूछते हैं कि फेज़ 1 ट्रायल से पहले कितने ह्यूमंस को ये दवाई मिली है? ऑब्वियसली 0, किसी को भी नहीं मिली। पहली बार तो ह्यूमंस में कर रहे हैं, तो अगर हम पहली बार कर रहे हैं तो कितनी डोज देंगे ये कौन बताएगा? ये पता करते हैं हम फेज़ 1 ट्रायल्स में। बेसिकली क्या होता है कि हमने एनिमल में तो स्टडी करी रखी, तो एनिमल में क्या डोज यूज़ कर रहे थे वो तो हमें पता ही, तो उससे हम फॉर्मूलाज लगा के ह्यूमन डोज निकाल सकते हैं। उसको कहते हैं ह्यूमन इक्विवेलेंट डोज। मतलब ह्यूमंस के लिए ये डोज इक्विवेलेंट है एनिमल के हिसाब से, बट ये जो डोज आती है ये एक रेंज में आती है, ठीक है। जैसे 50 से लेके 500 मिलीग्राम दे सकते हैं। अब क्वेश्चन ये है कि 50 मिलीग्राम देनी है या 100 देनी है या 500 देनी है, ये कौन बताएगा? ये हम फेज़ 1 ट्रायल्स में करते हैं। बेसिकली हम क्या करते हैं, एक हेल्दी आदमी को बुलाते हैं, उसको लोएस्ट डोज उस स्पेक्ट्रम की देते हैं, जैसे 50 मिलीग्राम दी, और उसके बाद हमने उसके दुनिया भर के टेस्ट करा लिए, ठीक है। हमने उसका हेमेटोलॉजी करा लिया कि आरबीसी कितने हैं, डब्ल्यूबीसी कितने हैं, kidney function, liver function test, ultrasound करा लिया, सीटी स्कैन करा लिया, जो कराना सारे टेस्ट करा लिए, ठीक है। किसी में कोई प्रॉब्लम नहीं निकली। अब हमने उस आदमी को घर भेज दिया और दूसरे हेल्दी आदमी को बुलाया, उसको हायर डोज दे दी, उसको 100 मिलीग्राम दी, और अगेन फिर सारे टेस्ट किए, अगेन कोई प्रॉब्लम नहीं आई। तीसरे को बुलाया, उसको और हाई डोज दे दी। इस तरीके से हम डोज बढ़ाते जाएंगे, और जिस पे इनटॉलरेबल साइड इफेक्ट आ गए, मतलब उससे ज़्यादा डोज टॉलरेट नहीं हो सकती, वो डोज हम कैलकुलेट कर लेते हैं। तो उस डोज को हम कहते हैं maximum tolerable dose. So phase 1 trials का जो मेन एम है that is to know the maximum tolerable dose, मतलब इस डोज से ज़्यादा हम आगे कभी यूज़ नहीं करेंगे। बट एमसीक्यूज में काफ़ी कंफ्यूजिंग क्वेश्चंस आते हैं, तो best answer what is the main aim of phase 1 trials is maximum tolerable dose. अगर ये ऑप्शन में ना हो तो सिंपली राइट डोजिंग, कितनी डोज देनी है बेसिक। अगर ये भी ऑप्शन में ना हो the next best answer is pharmacokinetics, क्योंकि ये डोज मेजरमेंट तो काइनेटिक्स का पार्ट है। और अगर ये भी ऑप्शन में ना हो then the best answer is safety. Safety इस सीक्वेंस में आपको आंसर करना है, aim of phase 1 trials. But be very careful when the answer will be efficacy. Efficacy answer नहीं होगा। एफिकेसी आंसर तभी होगा जब पूछेंगे कि फेज 1 ट्रायल्स में क्या नहीं करते, एफिकेसी कैनॉट बी टेस्टेड। तो फेज 1 ट्रायल के बाद हमें आंसर मिलेगा कि इससे ज़्यादा डोज नहीं देनी। ठीक, सपोज वो डोज मैक्सिमम टॉलरेबल डोज जो है वो 500 मिलीग्राम हो गई, तो आगे किसी भी ट्रायल में हम 500 से ज़्यादा नहीं देंगे, हमेशा कम रखें। तो फेज़ 1 ट्रायल हो गया हमारा, हमें मैक्सिमम टॉलरेबल डोज पता लग गई। ठीक, फिर हम जाएंगे फेज़ 2 पे। ठीक, फेज़ 2 जो ट्रायल्स है ये बेसिकली दो पार्ट्स में करते हैं, 2A and 2B। जो फेज़ 2A trials हैं, 2A, इनको कहते हैं हम proof of concept trial, proof of concept trials. Whereas 2B जो है उनको कहते हैं हम dose ranging studies, dose ranging studies. Basically इसका मतलब क्या है हम समझते हैं। प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट का मतलब है कि पहली बार हम ये टेस्ट करेंगे कि क्या ये दवाई उस बीमारी में सही में काम करेगी कि नहीं करेगी। So basically these are the studies which are giving evidence कि ये दवाई इफेक्टिव हो सकती है। तो बेसिकली 2A में हम एक पर्टिकुलर डोज चूज कर लेंगे और उसके बाद वही दो चीज़ें चेक करेंगे। कौन सी दो चेक करते हैं हमेशा? सेफ्टी और efficacy, safety and efficacy. Remember in which trial we first of all check the efficacy, it is phase 2A और सिंपली 2। फेज 2 में हम सबसे पहले एफिकेसी चेक करते हैं, पहली बार एफिकेसी चेक करते हैं क्योंकि फेज 1 में तो कर नहीं पाए थे, ठीक है। और साइड बाय साइड हम सेफ्टी भी चेक कर लेते हैं। बेसिकली क्या है कि अब हमने इसमें पेशेंट को एनरोल किया, फेज 2 ट्रायल्स में हम पेशेंट को एनरोल करेंगे क्योंकि ये पेशेंट्स में होती है स्टडी। फेज 1 तो हेल्दी में थी, तो हमने पेशेंट लिया, स्मॉल नंबर ऑफ पेशेंट्स लिया। यूजुअली हम 20 से लेकर 200 तक पेशेंट्स लेते हैं, थोड़े से पेशेंट्स लिए। यूजुअली यूनिसेंट्रिक होती है, मतलब एक हॉस्पिटल में गए, वहाँ से हमें जितने मरीज मिले उस बीमारी के 100, 200, 500, not 500, 150, 200, we take them, उनको दवाई दी और देखा कि वो सेफ है कि नहीं, एफिकेशियस है कि नहीं, सेफ्टी और एफिकेसी देखी, इनको कहते हैं प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट स्टडीज। ठीक, उसके बाद 2B जो होता है वो डोज रेंजिंग होता है।
प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट में तो हमने एक डोज से चेक कर लिया, फिर हम डोज को कम ज़्यादा करके फिर से स्टडीज़ करते हैं, उनको कहते हैं डोज रेंजिंग स्टडीज़। तो बेसिकली फेज़ 2 ट्रायल के बाद हमें ये पता लग जाएगा कि स्मॉल नंबर ऑफ पेशेंट्स में वो दवाई सेफ और एफिकेशियस है कि नहीं है। क्लियर? तो फेज़ 2 के बाद मान लो दवाई पास हो गई, वो सेफ भी है एफिकेशियस भी है। हमने फिर से 10,000 गोलियां बनाई, केमिस्ट के पास गए कि ले भैया ह्यूमंस में टेस्ट कर लिया, अब तो बेच दे। Can the person sell now? Again the answer is no. अब क्यों नहीं? अब तो पेशेंट में टेस्ट कर लिया। अब इसलिए नहीं क्योंकि हमने सिर्फ 100-200 लोगों में चेक किया, तो हो सकता है सब में थोड़ी इफेक्टिव होगी, जो सिर्फ एक आइडिया दे रहा है। तो फेज 2 जो ट्रायल्स है that is giving just a hint that the drug may be effective, it is not confirming. Remember, phase 2 is first of all efficacy study in humans, it is not confirmatory studies. अभी हमें कंफर्म करना है, ठीक है? तो फिर हम जाएंगे फेज 3 पे, जिसमें हम चाहेंगे कंफर्म करना। सो बेसिकली फेज 3 स्टडीज जो होती हैं, फेज 3 स्टडीज जो होती हैं उनको कहते हैं pivotal clinical trials. Pivotal studies और पाइवोटल Clinical Trials बेसिकली ये पाइवोटल रोल प्ले करते हैं, मतलब अगर इसमें पास हो गई तो पक्का सही है ये दवाई, ठीक है। तो बेसिकली क्या करते हैं फेज 3 में, इसमें भी हम पेशेंट्स लेते हैं, इसमें भी हम वही सेफ्टी और एफिकेसी करते हैं, बट the difference is यहाँ पे जो पेशेंट्स हैं वो हम हजारों में लेते हैं, यूजली 1000, 2000 अप टू 5000 हम ले सकते हैं। और दूसरा, ये जो पेशेंट्स हैं ये सिर्फ एक जगह से नहीं लेते, it is taken from many places. Like कुछ पेशेंट्स हमने दिल्ली से ले लिए, कुछ बैंगलोर से, कुछ हैदराबाद से, और समटाइम कुछ दूसरी कंट्री से भी ले ली। मल्टी सेंट्रिक जो है मल्टी नेशनल स्टडीज़ भी होती है। अब क्वेश्चन ये है कि इतने सारे पेशेंट क्यों लिए? ज़्यादा पेशेंट लेने से हम क्या प्रूव करना चाहते हैं कि अगर कोई दवाई हज़ारों लोगों में काम कर रही है तो मोस्ट लाइकली इफेक्टिव होगी। So this is the confirmatory study. तो मतलब अगर 5000 लोगों में काम कर रही है तो हम श्योरली कह सकते हैं ये बाकियों में भी करेगी। ठीक? दूसरा, एक ही जगह से क्यों नहीं लिए, अलग अलग जगह से क्यों लिए? To cover the different genetic makeup. ठीक है, तो phase 3 studies are confirming the efficacy of a drug. So this is very important to remember. Exam में क्वेश्चन ये नहीं आता क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट पूछते हैं कि एग्जाम में क्वेश्चन आया था कि एफिकेसी कौन से फेज में करते हैं। रिमेंबर, एफिकेसी तो 2 में भी और 3 में दोनों में करते हैं, बट रीड के एफिकेसी से पहले क्या लिखा हुआ है, इंडिकेशन ऑफ एफिकेसी और फर्स्ट टाइम एफिकेसी अगर लिखा हो तो वो फेज 2 है, बट अगर कंफर्मेशन ऑफ एफिकेसी लिखा हो तो फेज 3। तो फेज 3 में एफिकेसी को हम कंफर्म करते हैं, मल्टी सेंट्रिक स्टडीज होती है। क्लियर? अब फेज 3 हो गया।
बहुत सारे लोगों में हमने दवाई दे ली और अब हमें कंफर्म हो गया कि ये दवाई सेफ है, इफेक्टिव है। फिर से हमने 10,000 गोली बनाई, फार्मासिस्ट के पास ले गए कि भैया अब तो बेच दे, अब तो कंफर्म भी होगी एफिकेसी, तो can the person sell now? The answer is still no, अभी भी नहीं बेच सकता। अब क्यों नहीं? क्योंकि हमें कितनी भी अच्छी गाड़ी चलानी आती हो, बट अगर हमारे पास लाइसेंस नहीं है तो चालान कट जाए। सो अब हम क्या करेंगे, फिर से हम अपने पुराने आशिक को याद करेंगे, लाइसेंसिंग अथॉरिटी को। तो लाइसेंसिंग अथॉरिटी को हम एक और लेटर लिखेंगे। अब इस लेटर को कहते हैं new drug application, NDA, new drug application. How this application is different from the earlier application? पहले वाली का क्या नाम था? INDA। इसका क्या नाम है? NDA। तो क्या डिफरेंस है? आई का डिफरेंस, आई मतलब इन्वेस्टिगेशनल का डिफरेंस है। Earlier the drug was investigational, but now the drug has already been investigated into. तो इन्वेस्टिगेट तो हम कर चुके हैं उसको, तो इसलिए अब ये नई दवाई बन गई है। So now this is called as new drug application. तो इस लव लेटर में हम FDA से क्या भीख मांग रहे हैं? इस लव लेटर में इस एप्लीकेशन के साथ हम सारा डाटा भेजेंगे, फेज़ 1, फेज़ 2, फेज़ 3 का, वो आराम से बैठ के पढ़ेंगे। और हम उनसे इस एप्लीकेशन में ये मांग रहे हैं कि हमने बहुत सारा पैसा खर्च कर दिया, अब हमें कुछ कमा लेने दो। So basically this is given to market the drug, to take the permission to market the drug. तो अगर NDA approve हो गया, अब दवाई मार्केट में आ जाएगी। सो बेसिकली क्या हुआ, फेज़ 1 में हमने हेल्दी लोगों को दवाई दे के देखी कि सेफ है कि नहीं, फिर फेज उसमें बेसिकली डोज देखी हमने, सेफ्टी देखी। उसके बाद फेज़ 2 में हमने चेक किया कि क्या ये काम कर सकती है, और फिर फेज़ 3 में हमने कंफर्म किया कि क्या ये सच में एफिकेशियस और सेफ है क्या, और उसके बाद हम दवाई मार्केट में आ गई। सो फेज़ 3 ट्रायल के बाद दवाई मार्केट में आ जाएगी। तो इसके बाद भी कुछ स्टडीज़ करते हैं, उनको कहते हैं फेज़ 4 स्टडीज़। तो ऑब्वियसली मार्केटिंग के बाद कर रहे हैं तो इनको कहते हैं हम post marketing studies, post marketing studies. अब क्वेश्चन ये है कि हमने दवाई को ऑलरेडी इतनी बार टेस्ट कर लिया, अब दवाई मार्केट में आ गई, हमारे पास पैसे भी आने लग गए, अब क्यों टेस्ट करना है? What is the reason और what is the aim of phase 4 studies? So aim of phase 4 studies, the most important one is to know the rare side effects of a drug. एक एग्जांपल से समझते हैं। एक हमने नई दवाई बनाई जिसको कहते हैं रोफिकॉक्सिब।
बेसिकली क्या था कि हम एस्पिरिन यूज़ कर रहे थे सालों से, बहुत सालों से। एस्पिरिन बहुत important effective anti inflammatory drug. तो एस्पिरिन का एक प्रॉब्लम था कि जिस भी आदमी को लंबे टाइम तक देते थे बहुत हाई चांस था कि उसको पेप्टिक अल्सर हो जाता था, जीआईटी की बीमारी हो जाती थी, गैस्ट्रोटॉक्सिसिटी हो जाती थी। तो फिर हमने रोफिकॉक्सिब डेवलप की। ये एस्पिरिन की तरह ही एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग है, बहुत अच्छी एफिकेशियस दवाई है, बट ये पेप्टिक अल्सर नहीं करती। तो जब हमने इसको एनिमल में देखा तो पता लगा ये पेप्टिक अल्सर नहीं करती, एफिकेशियस है। फिर हमने क्लिनिकल ट्रायल किए, फेज़ 1, 2, 3 सारे किए, सब में ये चीज़ें कंफर्म हो गई कि ये एफिकेशियस भी है और पेप्टिक अल्सर नहीं करती। तो फिर हमने न्यू ड्रग एप्लीकेशन फाइल की, एनडीए फाइल किया, तो एफडीए ने अप्रूव कर दी। और जैसे ही ये अप्रूव हुई तो ये सारे डॉक्टर्स ने स्टार्ट कर दिया, एस्पिरिन को डस्टबिन में फेंक दिया कि ये तो बेकार दवाई है, घटिया है, साइड इफेक्ट करती है। रोफिकॉक्सिब स्टार्ट कर दिया। Within 2 years 3 years millions of people received rofecoxib, करोड़ों लोगों को रोफिकॉक्सिब मिलना शुरू हो गया। तो जब हमने फेज़ 4 स्टडीज़ की, पोस्ट मार्केटिंग स्टडी की, मार्केट में आने के बाद स्टडी की, तो उन स्टडीज़ ने भी ये कंफर्म कर दिया कि ये पेप्टिक अल्सर नहीं करती है। बट फेज़ 4 स्टडी से पता लगा कि ये पेप्टिक अल्सर तो नहीं करती, बट ये मायोकार्डियल इन्फेक्शन करती है, हार्ट अटैक करती है। सो क्वेश्चन ये है कि ये दवाई एमआई कर रही है, ये हमें पहले क्यों नहीं पता लगा? क्योंकि ये एमआई जो करती है वो 1 आउट ऑफ 50,000 पीपल करती है। मतलब जब हम 50,000 लोगों को देते हैं उसमें एक को एमआई होता है। अब क्योंकि ये करोड़ों लोगों को मिली थी तो कई हज़ारों को एमआई हो गए। तो इस तरह का साइड इफेक्ट होता है रेयर साइड इफेक्ट। और फेज़ 3 जिसमें हमने अभी तक सबसे ज़्यादा पेशेंट लिए थे कितने थे? 5,000। तो हो सकता है वो पेशेंट रिक्रूट ना हुआ उसमें। तो अगर फेज़ 3 में कोई साइड इफेक्ट नहीं आया तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि कभी आएगा ही नहीं। तो इस तरह के साइड इफेक्ट को रेयर साइड इफेक्ट कहते हैं। By definition a side effect is said to be rare अगर हमें एक साइड इफेक्ट पता करने के लिए 20,000 से ज़्यादा लोगों को देनी पड़े। That means less than one side effect is noted when we give to 20,000 people. उसको रेयर साइड इफेक्ट्स कहते हैं। और rare side effect can be picked up only when it is given to lakhs millions of people. तो that means it is possible only in phase 4 studies. तो फेज 4 स्टडीज जो है उसका मेन एम है rare side effects, and second aim is long term side effects. अगर हम किसी दवाई को दें और वो साइड इफेक्ट करती है, जब हम 5 साल तक, 7 साल तक, 10 साल तक यूज़ करें, तो वो वाले साइड इफेक्ट हम सिर्फ फेज़ 4 में पिक कर सकते हैं, क्योंकि फेज़ 1, 2, 3 सब टाइम बाउंड स्टडीज़ हैं, सब में बहुत पैसे लगते हैं। तो ऑब्वियसली हम अगर ज़िंदगी भर स्टडीज़ ही करते रहेंगे तो दवाई मार्केट में कब आएगी? तो लॉन्ग टर्म तब होती है जब मार्केट में ऑलरेडी आ चुकी है और हम कई सालों तक यूज़ कर ही रहे हैं।
So phase 4 the main aim are rare and long term adverse effects. Clear? Now in between एक ट्रायल और आया, उसका नाम है फेज 0 ट्रायल। अब फेज 0 ट्रायल, जिसका दूसरा नाम है माइक्रो डोजिंग स्टडी। अब इसको पढ़ने से पहले हम एक चीज़ समझते हैं। फेज़ 1, 2, 3, 4 सारे ट्रायल्स में पैसे लगते हैं ऑब्वियसली, और आपको पता है कि एक दवाई को डेवलप करने में बिलियंस ऑफ डॉलर्स लग जाते हैं। उसके बाद हमें ये श्योर नहीं है कि दवाई फेज़ 1 में फेल ना हो जाए, 2 में फेल ना हो जाए, 3 में फेल ना हो जाए, इवन मार्केट में आने के बाद फेल ना हो जाए। तो दवाई के फेल होने के चांस हैं। और अगर हमने 10,000 दवाइयाँ टेस्ट की, हार्डली उसमें से 2, 3, 5 अप्रूव हो पाती हैं, बाकी सब फेल हो जाती हैं, और उन सब पे जो खर्चा किया वो बेकार है। तो क्लिनिकल ट्रायल या drug development is a very costly affair. तो फार्मास्यूटिकल कंपनीज ने सोचा कि अगर हमें पहले से ही पता लग जाए कि ये दवाई काम कर सकती है या नहीं कर सकती, तो जो काम ना करने वाली दवाई है हम उन पे पैसा ही वेस्ट ना करें, स्टडी ही ना करें उनको। तो उसके लिए उन्होंने एक ट्रायल डिवाइस किया जिसको फेज़ 0 क्लिनिकल ट्रायल कहते हैं। रिमेंबर, क्योंकि ये क्लिनिकल ट्रायल है तो ये ह्यूमंस में होगा। रिमेंबर, ट्रायल सारे ह्यूमंस में होते हैं, तो फेज़ 0 भी ह्यूमंस में करते हैं। बट इसके पीछे हमने पहले लॉजिक ढूंढा कि दवाई फेल क्यों होती है, what is the reason why the drug can fail. दो कारणों करके मोस्टली दवाइयाँ फेल होती हैं। पहला कारण ये होता है कि जहाँ पे हम चाहते हैं वहाँ पे वो दवाई एडिक्वेटली अकमुलेट ही नहीं हो रही। जैसे सपोज हमें एक्शन चाहिए लिवर में और दवाई लिवर में कंसंट्रेट नहीं हो रही तो एक्शन आने के चांस कम। अगर हमें दवाई ब्रेन में चाहिए और दवाई ब्लड ब्रेन बैरियर क्रॉस नहीं करती या ब्रेन में एडिक्वेटली नहीं जाती तो वो काम नहीं कर पाएगी। तो हम ये देखना चाहते हैं कि दवाई जिस एरिया में चाहिए वहाँ पहुँची कि नहीं। दूसरा रीज़न होता है फेल होने का कि दवाई जो है वो किसी ऐसी जगह कंसंट्रेट हो रही है जहां हम नहीं चाहते। हमें चाहिए एक्शन लिवर में, बट वो दवाई जो है वो हार्ट में अकमुलेट हो रही है, तो वहाँ जाके साइड इफेक्ट कर सकती है। तो कंपनीज ने सोचा कि अगर हमें पहले से पता लग जाए कि दवाई कहाँ कहाँ जाती है, कहाँ अकमुलेट होती है, कहाँ नहीं होती, तो हम सिर्फ उन्हीं दवाइयों को आगे प्रोसेस करेंगे जो दवाइयाँ राइट फार्माकोकाइनेटिक्स की हैं, मतलब जिस जगह चाहिए वहाँ जाती हैं, जिस जगह नहीं चाहिए वहाँ नहीं जाती। तो इसके लिए डिवाइस किया गया फेज़ 0 स्टडीज़ और माइक्रो डोजिंग स्टडीज़। पहली बात ये ह्यूमंस में करते हैं। दूसरा, इसमें नाम ही में लिखा है माइक्रो डोजिंग, मतलब इसमें बहुत कम डोज देंगे, सब थेराप्यूटिक डोज देंगे। मैक्सिमम डोज लिमिट इसमें होती है 100 माइक्रोग्राम।
यूजुअली हम क्या करते हैं, हम जो भी ह्यूमंस में डोज देनी होती है उसकी 100th dose देते हैं। जो ह्यूमन में डोज प्रोजेक्ट करते हैं उसका 100th time देते हैं। मैक्सिमम लिमिट 100 माइक्रोग्राम है, अगर मान लो 100 माइक्रोग्राम से ज़्यादा आ गया या 100 तो हम 100 देंगे, उससे ज़्यादा नहीं देंगे। अब क्वेश्चन ये है कि जब हमने इतनी कम डोज दी, जो डोज रिक्वायर्ड है उसका 100वां हिस्सा दिया, तो क्या ये एफिकेशियस होगी? ऑब्वियसली नहीं होगी, बहुत कम डोज है तो एफिकेसी तो हम देख नहीं पाएंगे इस ट्रायल में। क्या इससे साइड इफेक्ट आएंगे? ऑब्वियसली साइड इफेक्ट आने के चांस भी बहुत कम है, इतनी कम डोज दे रहे हैं तो हमें सेफ्टी भी पता नहीं लग सकती। तो माइक्रो डोजिंग स्टडीज़ में ना तो हम एफिकेसी दे सकते हैं ना हम सेफ्टी देख सकते हैं। तो फिर हम देखेंगे क्या? बेसिकली हम क्या करते हैं, जो इतनी स्मॉल डोज हमने ली है इस डोज में हमने रेडियो लाइगेंड लगा दिया, ठीक। तो हमने ये दवाई देने के बाद काउंटर से चेक किया कि वो मॉलिक्यूल किस किस जगह पे जा रहे हैं, तो हमें पता लग जाएगा किस जगह कम हो रहे हैं किस जगह नहीं हो रहे। सो बेसिकली माइक्रोडोजिंग स्टडीज़ हम दवाई की फार्माकोकाइनेटिक्स चेक करते हैं कि किस जगह जा रही है किस जगह नहीं जा रही। तो अगर हमारी जो हमें चाहिए वो फार्माकोकाइनेटिक्स नहीं है तो हम इसको आगे डेवलप नहीं करेंगे। तो फेज़ 0 स्टडीज़ में खास बात यह है कि ये रिकमेंडेड नहीं है, मस्ट नहीं है, FDA नहीं कहता कि करके दिखाओ, ये फार्मास्यूटिकल कंपनीज खुद करती हैं अपना पैसा बचाने के लिए। So this is about the phase 0 trials. अब हम Clinical Trials पे हमने काफ़ी कुछ पढ़ लिया, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। पहले हम क्विकली इसमें रिवाइज कर लेते हैं important important MCQs। Which is the first phase in humans? It is phase 1. Which is first phase in patients? It is phase 2. In which phase we first of all come to know about efficacy of a drug? It is phase 2. Phase 1 was for MTD, maximum tolerable dose. What is the main aim of phase 1 trial? To know the maximum tolerable dose. Then in which phase we recruit maximum number of patients? No, it is not phase 3, it is phase 4, in which we can give to millions of people. Then which phase is done after marketing of a drug? It is phase 4. Then which phase can we use to test the rare side effects of a drug? Phase 4. Which phase has maximum chances of failure, maximum risk of failure? Think logically. जो फेज 1 ट्रायल है उसमें हमने सिर्फ डोज देखी है, डोज 500 नहीं तो 300 आ जाएगी, ठीक है? तो फेज़ 1 में फेल होने के बहुत कम चांस है।
फेज 2 ट्रायल में क्या कर रहे हैं, पहली बार एफिकेसी देख रहे हैं। तो जब हम पहली बार कोई चीज़ देखते हैं तो सबसे ज़्यादा चांस होता है कि शायद काम ना करे, तो फेज़ 2 में फेल होने के बहुत हाई चांस है। अब फेज़ 3 हम कौन सी दवाई के लिए करते हैं, जो फेज़ 2 में पास हो गई, और अगर फेज़ 2 में पास हो गई तो हाई चांस है कि फेज़ 3 में भी हो जाएगी, ठीक। तो फेज़ 3 में भी उतना ज़्यादा चांस नहीं होता फेल होने का, और फेज़ 4 में तो रेयर ही होते हैं। So maximum risk of failure is phase 2 trials. Clear? तो ये इंपॉर्टेंट कुछ क्वेश्चंस हैं। अब हम एक इंपॉर्टेंट चीज़ पढ़ते हैं, जो Clinical Trials होते हैं उसमें दो टर्म्स यूज होती हैं, एक ब्लाइंडिंग, एक कंट्रोल। Blinding and control. हम एक बेसिक चीज़ से समझते हैं। सपोज हम एक नई एनाल्जेसिक ड्रग टेस्ट कर रहे हैं, पेन किलिंग ड्रग टेस्ट कर रहे हैं, ठीक। तो हमें ये देखना है कि इसका पेन किलिंग एक्शन है कि नहीं है। हमने ये दवाई 10 लोगों को दी, उन 10 में से पेन किलिंग एक्शन हम कैसे कंफर्म करते हैं? विजुअल एनालॉग स्केल नाम से एक होता है। बेसिकली हम उस पेशेंट से पूछते हैं कि आपको पेन कितना है, आप ये बताओ कि 1 से लेके 10 तक ग्रेड करो। अगर 1 है तो बहुत कम पेन है, 2 है तो थोड़ा ज़्यादा, 3 और ज़्यादा, 10 सबसे ज़्यादा, ठीक। तो इसमें ग्रेडिंग करके बताओ कि कितना पेन है, ठीक। तो जब हमने 10 लोगों को दिया, उनमें से 5 लोगों ने बोला कि पेन ठीक हो गए और 5 लोगों ने बोला कि पेन ठीक नहीं हुआ, तो क्या ये दवाई effective? We can not say. Now suppose मान लो 6 लोगों ने या 7 लोगों ने कहा ठीक हो गया, 3 ने कहा नहीं हुआ, क्या अब ये एफिकेशियस है? अब भी हम नहीं कह सकते। क्यों? क्योंकि जैसे आपने देखा होगा बहुत बार, आप इंटर्नशिप में काम कर रहे हो हॉस्पिटल में, नए नए हो, रात को इमरजेंसी में सिस्टर बुलाने आई कि डॉक्टर साहब बेड नंबर 22 पे पेशेंट को बहुत दर्द हो रहा है, बहुत पेन हो रहा है, क्या करूं? अब आप नए नए हो, आपको नहीं पता दवाइयों के बारे में ज़्यादा, और पेशेंट सीरियस है कि कुछ दवाई दे दी कोई रिएक्शन ना हो जाए, तो आपको नहीं समझ आ रहा क्या करें। तो आप क्या बोलते हो मोस्टली सिस्टर को कि सिस्टर इनको एक नॉर्मल सलाइन का इंजेक्शन लगा दो। सिस्टर जाके नॉर्मल सलाइन का इंजेक्शन लगाती है। 10 में से 8 पेशेंट कहते हैं कि डॉक्टर साहब अब पेन ठीक है। पेन कैसे ठीक हो गया? This is known as placebo. Placebo placebo का मतलब यह है कि सिर्फ इसमें कि मुझे दवाई मिल गई, पेशेंट ठीक हो गया। प्लेसिबो इफेक्ट कहते हैं इसको, कि I shall please, कि अपने आप मुझे कुछ मिल गया, उसको लगा ठीक हो गया। तो प्लेसिबो जो है, मोस्टली प्लेसिबो का जो काम होता है, some of the people assume that placebos जो हैं, although they are not drugs, दवाइयाँ नहीं है ये, बट प्लेसिबो देने से उसको मेंटली एंडोर्फिन्स रिलीज हो जाते हैं और उनको अच्छा लगता है, तो पेन खत्म हो गए, ठीक। तो प्लेसिबो के बारे में थोड़ा सा बाद में पढ़ेंगे। तो here just remember कि ये जो पेन 5 में या 7 लोगों में ठीक हुआ था, तो ये भी तो हो सकता है प्लेसिबो इफेक्ट हो। तो इस प्लेसिबो इफेक्ट को नलिफाई करने के लिए हम क्या करते हैं कि हम 10 पेशेंट को नहीं, हम 20 लोगों को लेंगे, उनको 10-10 के दो ग्रुप में डिवाइड कर दिया। 10 लोगों को हमने न्यू ड्रग दी और 10 लोगों को हमने दवाई जैसी मीठी गोली दी। मतलब बाकी सब कुछ ड्रग जैसा है, same colour, same shape, same size, same smell, everything is same, ठीक है, ओनली थिंग उसमें दवाई नहीं है, ठीक है। So that is called as placebo, placebo, इसको प्लेसिबो कहते हैं। तो 10 लोगों को दवाई दी, 10 लोगों को प्लेसिबो दिया, और अब हमने कंपेयर किया दोनों ग्रुप में। दोनों ग्रुप में पूछा कि कितनों को पेन हो रहा है। मान लो प्लेसिबो ड्रग वाले ग्रुप में 7 लोगों ने बोला ठीक हो गया, 3 ने बोला ठीक नहीं हुआ, और प्लेसिबो में भी ये हुआ कि 7 बोल रहे हैं ठीक हो गया, 3 में नहीं हुआ। तो बेसिकली ये तो प्लेसिबो इफेक्ट है, ये दवाई का इफेक्ट थोड़ी है। तो हमें इनको कंपेयर करना पड़ता है। So this is known as control. तो क्लिनिकल ट्रायल जब हम करते हैं तो हमें एक कंट्रोल ग्रुप रखना पड़ता है जिससे हम कंपेयर कर सकें, ठीक है। तो कंट्रोल ग्रुप मोस्टली प्लेसिबो होता है, बट कुछ केसेस में प्लेसिबो देना पॉसिबल नहीं होता, लाइक लाइफ थ्रेटनिंग डिजीज है, मायोकार्डियल इन्फेक्शन से आदमी आया है, हम नई दवाई टेस्ट करना चाहते हैं, तो ऐसा थोड़ी करेंगे कि 10 लोगों को तो हमने नई दवाई दे दी और 10 को कुछ नहीं दिया, मरने दिया। तो इन केसेस में जहाँ पे हम प्लेसिबो यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि अगर कुछ नहीं करेंगे तो मर जाएगा आदमी, तो हम ऑलरेडी नोन स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट देंगे, जो पहले से ट्रीटमेंट MI की है, तो उसको कहते हैं हम standard control. This is placebo control and उस केस में स्टैंडर्ड कंट्रोल। तो कंट्रोल में भी placebo, it may be standard therapy, ठीक है। तो हम ये देख के बेसिकली कंपेयर करते हैं, ठीक है। अब जो है प्लेसिबो के बारे में थोड़ा और पढ़ें अगर, सबसे पहले प्लेसिबो और एक्सीपिएंट जो हैं वो एक ही बात नहीं है। एक्सीपिएंट्स क्या होते हैं? जब हम कोई टैबलेट बनाते हैं तो उसके साथ उसमें एक तो दवाई होगी जो हमें चाहिए, बट उसके अलावा भी उसमें कुछ कंपाउंड्स ऐड करते हैं, ठीक है, जो दवाई वाला काम नहीं करते, बट दवाई की कोई चीज़ को मॉडिफाई करने के काम आ सकते हैं। लाइक मान लो दवाई बहुत कड़वी है तो उसमें हम फ्लेवरिंग एजेंट्स डाल देते हैं, so that is a placebo, हाँ this excipient, ठीक है। या फिर दवाई जो है वो माइक्रोग्राम्स में देनी है, बहुत ज़्यादा कम है क्वांटिटी, इतनी कम क्वांटिटी की टैबलेट कैसे बनाएंगे, उसमें हम कुछ इनएक्टिव चीज़ें डाल देते हैं ताकि कुछ वॉल्यूम बन जाए और उसकी टैबलेट बनाना ईजी, ठीक है। तो बेसिकली दवाई में, टैबलेट में कोई भी इनएक्टिव सब्सटेंस है जो मेन दवाई का काम नहीं कर रहा, उसको हम एक्सीपिएंट्स कहते हैं। On the other hand placebo सारी की सारी इनएक्टिव है, इसमें कुछ है ही नहीं, ठीक है। तो एक्सीपिएंट तो टैबलेट के अंदर ऐड करते हैं, प्लेसिबो पूरी की पूरी टैबलेट इनएक्टिव। तो प्लेसिबो हमने क्या बताया कि प्लेसिबो या तो दवाई हो सकती है, हमने बोला दवाई मीन्स टैबलेट की फॉर्म में हो सकती है, नॉर्मल दवाई जैसा सब कुछ हो इसमें। और दूसरा प्लेसिबो कई बार हम शैम सर्जरी भी कर सकते हैं, sham surgery although not commonly done. जैसे हमें देखना है कि अपेंडिसेक्टमी से क्या फ़र्क पड़ता है, ठीक है। मान लो कोई सर्जरी देखनी है कि अपेंडिसेक्टमी करने से क्या फाइनली कोई स्टडी कर रहे हैं, तो हमने जिनकी प्रॉब्लम है उनकी तो अपेंडिसेक्टमी की, कई बार हम एक नॉर्मल आदमी की भी अपेंडिसेक्टमी कर देते हैं साथ में कंपेयर करने के लिए, कहीं सिर्फ सर्जरी से तो कोई फ़र्क नहीं पड़ गया। तो अगर हमने वो वाली सर्जरी की है तो उसको हम बेसिकली एक में अपेंडिसेक्टमी कर दी और दूसरे में हमने क्या किया, हमने एब्डोमेन को ओपन करके क्लोज कर दिया, तो शैम सर्जरी करते हैं उसको, सर्जरी की तरह हमने बेसिकली प्लेसिबो दे दिया, तो it is type of placebo. अब प्लेसिबो जो है इनएक्टिव दवाइयाँ हमने पहले बता दी, इनएक्टिव सब्सटेंसेस हैं, सेम शेप साइज कलर सब कुछ सेम है हमने बताया, बट इसमें एक्टिव इंग्रेडिएंट नहीं होता। और प्लेसिबो जो है हर एक प्लेसिबो को रिस्पॉन्ड नहीं करता, अगर हर कोई रिस्पॉन्ड कर जाएगा तो फिर प्लेसिबो किस बात की, फिर तो दवाई हो जाएगी। तो प्लेसिबो किसी में काम करती है किसी में नहीं करती, we can not predict. और जिसमें करती है मोस्टली it is assumed के एंडोर्फिन सिक्रेट कर रहे हैं और उस एंडोर्फिन्स के कारण ये काम कर सकती है। Clear? So that is about placebo. तो हम ये हो गया हमारा कंट्रोल। कंट्रोल या तो प्लेसिबो होगा या स्टैंडर्ड कंट्रोल होगा। मोस्टली हम स्टैंडर्ड कंट्रोल एक्टिव ड्रग से जब हम कंपेयर करते हैं ऑलरेडी एग्जिस्टिंग से, मोस्टली हम फेज 3 में करते हैं एक्टिव ड्रग से कंपेयर। अब क्या हुआ कि हमने दो ग्रुप बनाए, एक ग्रुप को हमने ड्रग दिया और दूसरे ग्रुप को हमने प्लेसिबो दिया, और हमने इन दोनों ग्रुप्स को बता दिया पेशेंट्स को कि तुम्हें दवाई मिल रही और तुम्हें दवाई जैसी मीठी गोली मिल रही। तो ऑब्वियसली अगर हमने इनको बता दिया कि मुझे दवाई नहीं मिल रही, मुझे तो चीनी खिला रहे हैं, तो ऑब्वियसली प्लेसिबो इफेक्ट कहाँ से आएगा? सो that means हमें इनको बताना नहीं है कि किसको दवाई मिल रही है किसको प्लेसिबो मिल रही है, तो हमें इनको बताना नहीं है, अवेयर नहीं होने चाहिए कि किसको क्या मिल रहा है। उस चीज़ को हम कहते हैं ब्लाइंडिंग। ब्लाइंडिंग ब्लाइंडिंग का मतलब ये नहीं है कि उसको अंधा कर देंगे, आंखें निकाल देंगे। ब्लाइंडिंग का मतलब है कि अनअवेयरनेस ऑफ ट्रीटमेंट कि किसको क्या मिल रहा है, ठीक है। तो जब Clinical Trials करते हैं उसमें टर्म्स यूज होती हैं, एक सब्जेक्ट, दूसरा इन्वेस्टिगेटर। नॉर्मली जैसे हम टर्म यूज करते हैं पेशेंट और डॉक्टर, ठीक है। Clinical Trials में पेशेंट डॉक्टर टर्म नहीं होती। क्लिनिकल ट्रायल में जो पेशेंट वाली चीज़ है वो सब्जेक्ट कहते हैं और जो डॉक्टर वाली चीज़ है उसको इन्वेस्टिगेटर कहते हैं, ठीक है। तो ब्लाइंडिंग जो होती है वो दो तरह की हो सकती है, एक होती है single blind studies, single blind, Single blind का मतलब है कि इसमें सिर्फ जो सब्जेक्ट्स हैं उनको नहीं पता कि किसको क्या मिल रहा है। ठीक, जैसे प्लेसिबो कंट्रोल है, दो ग्रुप बनाए, दोनों को हमने नहीं बताया किसको क्या मिल रहा है, तो सिंगल ब्लाइंड स्टडीज होती है। तो single blind studies mostly phase 2 में करते हैं। फेज 2 ट्रायल्स में मोस्टली सिंगल ब्लाइंड स्टडीज होती है। वेयरएज जो सब्जेक्ट और इन्वेस्टिगेटर दोनों को अंधा कर दो, दोनों को ही नहीं बताओ किसको क्या मिल रहा है, उनको कहते हैं double blind studies. Double blind studies. Double blind studies में सब्जेक्ट तो अनअवेयर है ही किसको क्या मिल रहा है, इन्वेस्टिगेटर मींस डॉक्टर को भी नहीं पता कि किसको क्या मिल रहा है। तो हमने डॉक्टर को अंधा क्यों कर दिया, इन्वेस्टिगेटर को ब्लाइंड क्यों कर दिया? So to remove the bias, this is called investigator bias. ठीक है, लाइक जैसे सपोज मैं एक इन्वेस्टिगेटर हूँ और मैंने दो ग्रुप्स देखे और मुझे पता है कि इनको दवाई मिल रही है और इनको प्लेसिबो मिल रहा है, ठीक है, और मेरे मन में बायस आ सकता है, जैसे पर्टिकुलरली सब्जेक्टिव चीज़ों के, जैसे पेन की बात करी तो मैंने इस ग्रुप से एक आदमी लिया और उससे पूछा कि कितना दर्द हो रहा है, तो उसने बोला कि डॉक्टर साहब 5 मान लो, ठीक, तो मुझे पता है कि इसको दवाई मिल रही तो इसका पेन तो कम होना चाहिए, तो मैं उसको बोलूँगा कि ज़रा सोच के बताओ मैं 5 लिखूँ या 4 लिखूँ। डॉक्टर साहब ठीक है 4 लिख लो। ठीक। फिर मैंने प्लेसिबो वाला पेशेंट आया, उसने भी आके ये बताया कि पेन कितना हो रहा है, मैंने पूछा तो कह रहे हैं कि डॉक्टर साहब ऑलमोस्ट 5 हो रहा है, तो मुझे पता कि इसको दवाई तो मिल नहीं रही, तो मुझे लगा इसको ज़्यादा होना चाहिए, तो मैं उसको बोलूँगा कि डॉक्टर सोच के बता कि 5 लिखूँ या 6 लिखूँ, डॉक्टर साहब 6 लिख लो आप, ठीक है। तो ये बायस हो गई, तो हमें लगेगा कि दवाई ने काम किया, प्लेसिबो ने नहीं किया। तो इस चीज़ को हटाने के लिए हम डबल ब्लाइंड स्टडीज़ करते हैं और यूजुअली डबल ब्लाइंड स्टडीज़ जो होती हैं वो बेस्ट स्टडीज़ होती हैं। तो कंफर्मेशन के टाइम हमें डबल ब्लाइंड करनी चाहिए। तो फेज़ 3 जो है उसमें हम डबल ब्लाइंड स्टडीज़ करते हैं। फेज़ 2 में सिंगल ब्लाइंड, फेज़ 3 में डबल ब्लाइंड। और फेज़ 1 में कौन सी होती है, उसमें बिल्कुल ब्लाइंडिंग की ज़रूरत नहीं है, कोई इफेक्ट तो देखना ही नहीं, उसमें तो सिर्फ डोज देखनी। तो phase 1 studies are called as open label studies. Open label मतलब कोई ब्लाइंडिंग नहीं की, ओपन लेबल स्टडीज है। तो फेज़ 1 ओपन लेबल है, फेज़ 2 सिंगल ब्लाइंड है, फेज़ 3 डबल ब्लाइंड। और डबल ब्लाइंड बेस्ट होती है। एक ट्रिपल ब्लाइंड भी होता है जिसमें स्टैटिस्टिशियन को भी अनअवेयर कर देते हैं, बट वो यूजुअली बहुत ज़्यादा फायदा नहीं होता है उसका। So these are the important points about the clinical trials.